ओम नमः शिवाय। भक्तों, आज का जो मैं प्रोसेस आपको बताने वाला हूँ, ये मैंने जिस जिस को दिया है उसके लिए इसने सटीक काम किया है और ऐसा कोई भी नहीं गया जिसके लिए इसने अपना काम पूरा ना किया हो। जिस भी किसी पुरुष पर ये प्रयोग कर दिया जाता है वो ज़िंदगी भर के लिए स्त्री के वश में हो जाता है। यूँ मानिए कि गुलाम बनकर रहता है। ये तब करना चाहिए जब कभी डाइवोर्स की प्रॉब्लम आ रही हो या फिर कोई भी पारिवारिक समस्या इतनी बढ़ गई हो कि बात ज़्यादा ही बिगड़ जाए। उस समय में ये बहुत ही अनुभूत विधि आप कर सकते हैं जो कि रामबाण इलाज होगी ऐसी स्थिति में। जब आपको कुछ सूझ ना रहा हो तब आप ये प्रयोग कर सकते हैं और ये इतना चमत्कारी प्रयोग है कि पहले ही दिन से आपको असर दिखाना शुरू कर देगा। इसको करने की विधि बड़ी ही सरल है। आपको बस करना इतना है कि आपकी जो पुरानी चूड़ियाँ हों वो लेकर किसी ऐसे पेड़ पर जाएं जिसके ऊपर अम्र बेल चढ़ी हो। अम्र बेल होती है, एक पीले कलर की बेल होती है जिसमें कि रूट नहीं होती, वो अपना खाना अपने जो जिस पेड़ पर वो चढ़ी होती है उससे बनाती है। अगर ऐसे ही आपको अपना जो है प्रभाव किसी पर डालना हो या फिर किसी को वश में करना हो तो आप उस अम्रबेल के पेड़ के नीचे जाकर चूड़ियों के नीचे ये यंत्र रख दीजिए। यंत्र में जिस स्थान पर देवदत्त आया है वहाँ पर आपको अपने साथी का नाम लिखना है और ये जो यंत्र है ये आपको अनार की कलम से बनाना है। सुबह पाँच से लेकर नौ बजे के भीतर आप इसको बना सकते हैं, अन्यथा अगर और कोई आप समय लेते हैं तो उसमें ये प्रयोग विफल हो जाएगा। आपको जो मैं समय बता रहा हूँ उसी में कीजिएगा। ब्रह्म मुहूर्त सबसे सही है इस काम के लिए। अगर ब्रह्म मुहूर्त में नहीं करोगे तो इसका कोई फ़ायदा नहीं है। ब्रह्म मुहूर्त में ये यंत्र बनाइए और जैसा मैं बता रहा हूँ वैसा कीजिए। देवदत्त की जगह अपने साथी का नाम लिखिए और फिर किसी भी अम्रबेल के पेड़ के नीचे इस यंत्र को चूड़ियों की अपनी जो भी कोई पुरानी चूड़ी हो उनके नीचे दबाकर आ जाइए वापस और पीछे मुड़कर आपको नहीं देखना। आप ग्यारह दिन तक वेट कीजिए। ग्यारह दिन के भीतर भीतर जो भी साध्य व्यक्ति होगा, चाहे वो कितना ही पत्थर दिल क्यों ना हो, वो भी आपके यहाँ पर पानी भरेगा। अगर किसी भी तरह की प्रॉब्लम आए इसको करने में या फिर कोई दिक्कत हो समझने में तो मुझे कॉल कीजिएगा ट्रिपल नाइन टू एट फोर सोलह पच्चीस पर। धन्यवाद।